अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my JahanArasKitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ बिल्कुल बलून के जैसे फूलने वाली Bhature की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। जब आप इसे तोड़ेंगे तो देखिए इसके अंदर बिल्कुल जालीदार आपका इस तरह से Bhature बनकर तैयार होगा और Bhature में तेल ज़्यादा ऑब्जर्व भी नहीं करेगा। परफेक्ट रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने इस चैनल पर रिसेंटली अपलोड किया है अमृतसरी छोले की रेसिपी। उसकी रेसिपी की लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर या फिर ऊपर आई बटन पर आप क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Bhature की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। सबसे पहले मैंने मिक्सिंग बोल ले लिया है, दो कप डाल दूँगी मैदा। इसी के साथ उसी कप के मेज़रमेंट के हिसाब से मैं हाफ़ कप डाल रही हूँ सूजी। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दही। दही यहाँ पर अगर थोड़ा सा खट्टा होगा तो चलेगा, हाफ़ कप हमें दही डाल देना है। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच चीनी डाल देती हूँ, एक छोटी चम्मच हमें नमक डाल देना है और साथ ही आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम हमें लेना है Baking soda. अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दो चम्मच भरकर Refined oil. अब हमें क्या करना है, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मैंने यहाँ पर मेज़रमेंट कप का इस्तेमाल किया है, आप कोई भी ग्लास या फिर कटोरी का इस्तेमाल करके इस तरह से डो बनाकर तैयार कर सकते हैं। पहले हमें क्या करना है, सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे गूंदने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हल्का गर्म पानी, बिल्कुल गुनगुना पानी आपको लेना है और थोड़ा थोड़ा करते हुए डालना है। बिल्कुल इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। एक साथ ज़्यादा आपको पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए और बिल्कुल इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लीजिए। हमें डो को रेस्ट पर भी रखना है। सूजी मैंने डाला है तो पानी ज़्यादा ऑब्जर्व करेगा, अगर थोड़ा सा चिपचिपा होता है तो भी चलेगा। यहाँ पर मैंने एक चम्मच Refined oil डालकर अच्छी तरह से मसल लिया है, चिकना कर लिया है। अब मैं इस आटे को तकरीबन एक घंटे के लिए साइड पर रख लूँगी। एक घंटे के बाद ही हम Bhature बनाएंगे। सूजी हमने डाला है वो फूलेगा और हमने जो Baking soda डाला है उसकी वजह से हमारा आटे में फर्मेंटिंग होगा, जिससे क्या ना हमारा Bhature के अंदर बिल्कुल जालीदार बनकर तैयार होगा और बहुत ही अच्छी तरह से वो फूलेगा भी। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक घंटा हो चुका है, डो को रेस्ट पर रखा हुआ बहुत ही अच्छी तरह से फर्मेंट हो चुका है, सॉफ्ट भी हो गया है। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा मैदा छिड़कना है और तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से मसलते हुए चिकना गूंद लेना है। अब मैं यहाँ पर गोले तैयार कर लेती हूँ। रोटी का जो हम गोला तैयार करते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा रखिएगा। तो यहाँ पर बाकी का गोला मैं ढक देती हूँ और एक गोला मैंने ले लिया है। थोड़ा सा मैदा छिड़कूंगी और इसे मैं बिल्कुल ओवल शेप में बेल दूँगी। जितने बड़े साइज़ का आपको Bhature बनाना है इस तरह से ओवल शेप में इसे बेल लें। थोड़ा थोड़ा मैदा इस तरह से लगाकर आपको बेल लेना है और इसे हम ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा हम मोटा रखेंगे, तभी हमारा Bhature जो है वो फूलेगा भी अच्छी तरह से और वो खाने में भी मज़ेदार का लगेगा। तो इसी तरह से मैं सभी Bhature को पहले बेल लूँगी। फ्राई करने का भी एक तरीका होता है, तो चलिए मैं उसे भी दिखा देती हूँ। सही तरीके से अगर आप इसे फ्राई करेंगे तो आपका Bhature जो बिल्कुल फुले फुले बनेंगे बलून के जैसे। सबसे पहले हमें क्या करना है, तेल को बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। जब तेल पूरी तरह से अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हमें यहाँ पर एक इस तरह से Bhature ऐड कर देना है। हल्का हल्का सा हम इस तरह से प्रेस करेंगे, उसके बाद आप देखिए खुद ब खुद वो फूलने लगेगा और फिर हमें क्या करना है, इसे पलट लेना है।
मार्केट के जो Bhature होते हैं, कढ़ाई का भी साइज़ बड़ा रहता है, उस हिसाब से Bhature का भी साइज़ बड़ा रहता है। मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं कढ़ाई के हिसाब से भी मैंने उस के हिसाब से Bhature का साइज़ भी परफेक्टली बनाया है। तो इस तरह से जितने बड़े साइज़ का भी आप Bhature बनाएंगे, लेकिन इसी तरह से अगर आप फ्राई करेंगे बिल्कुल गर्म तेल पर, आपका Bhatura बिल्कुल इस तरह से बलून के जैसे बिल्कुल फुले फुले बनेंगे। एक मिनट के अंदर आपका Bhature जो है बिल्कुल फ्राई होकर तैयार हो जाएगा। उसे आप तेल से छान कर निकाल लें। इसी तरह से हम सभी Bhature फ्राई कर लेंगे। गर्म तेल पर अगर Bhature को फ्राई करेंगे वो तेल को ज़्यादा ऑब्जर्व भी नहीं करेगा और इस तरह से फुले फुले बनेंगे। अगर आप ठंडे तेल में यानी हल्के गर्म तेल पर अगर इसे डालेंगे तो वो फूलेगा नहीं और तेल को बहुत ऑब्जर्व कर लेगा। चाहे वो Bhature हो या फिर पूरी हो, गर्म तेल पर अगर डालेंगे तो तेल को ऑब्जर्व नहीं करेगा और अच्छी तरह से फूलेगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, अब जो है हमारा Bhature बिल्कुल बनकर तैयार है। मैंने इसे सर्व किया है अमृतसरी छोले के साथ। बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ है अमृतसरी छोले और इसे बनाने का तरीका बिल्कुल यूनिक है, झटपट सिंपल तरीके से बनकर तैयार होता है। उसकी रेसिपी मैंने डाला हुआ है, आप चाहें तो देख सकते हैं। उसके लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर या फिर ऊपर आई बटन पर रहेगा, आप सर्च करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं Bhature को तोड़ के दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट बना है और अंदर से देखिए बिल्कुल जालीदार। और आप देख सकते हैं तेल का एक बूंद भी आपको नहीं दिखेगा, कितना बिल्कुल भी तेल ऑब्जर्व नहीं करता है। अगर मेरी टिप्स को फॉलो करके इसे छानेंगे तो इस तरह से आपका बलून के जैसे बिल्कुल फुले फुले Bhature बनकर तैयार होगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह से आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। झटपट बन जाने वाली रेसिपी है और क्या है ना, इसे अगर आप घर पर बनाकर खाते हैं बाज़ार की Bhature तो आप बिल्कुल भी खाना छोड़ देंगे, क्योंकि उसमें बहुत तेल ऑब्जर्व रहता है, बहुत ज़्यादा वो तेल अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है, तो खाने के लिए सेहत के लिए भी अच्छा नहीं होता। इस तरह से अगर आप घर पर बनाएंगे, आप देख सकते हैं तेल बिल्कुल भी नहीं है और किस तरह से मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ है। उसके साथ अमृतसरी छोले देखिए कितना लाजवाब टेम्पटिंग दिख रहा है, उतना ही मज़ेदार का है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Bhature की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।